हेलो फेंड्स कैसे हो आप सब उम्मेद है सब अच्छे से होगे आप सब को भगवान बहुत खुछ रखे दोस्तो आज के वीडियो में बात करेंगे माइक्रोवेव के बारे में माइक्रोवेव आपको कौन सा लेना चाहिए इस बारे में ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं है इस चीज के उपर कभी और वीडियो बनाएंगे लेकिन इस वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंट्रस्टिंग और अलग है और मुझे पूरा यकीन है अगर आपके पास कोई माइक्रोवेव है तो आप इस चीज को ट्राई जरूर करेंगे दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी माइक्रोवेव हो उसकी लीटर्स में कैपसिटी कैसे मेजर की जाती है क्योंकि हम सब जानते हैं कि माइक्रोवेव की जो कैपसिटी होती है वो लीटर्स में होती है उपर लिखा होता है उनके कि ये 25 लीटर का है जैसे कि अब ये माइक्रोवेव है ये आई एफबी का है 25 लीटर का माइक्रोवेव है लेकिन इस पे तो लिखा हुआ है लेकिन को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है और साथ में बैल ऐकन को दबा कर सभी नौडिफिकेशन्स आउन कर लो ताकि आने वाले सभी उस्पूल वीडियो के नौडिफिकेशन्स आपको मिलते रहें माइक्रोवेव की कैपेसिटी कैलकुलेशन करने से पहले आपको कुछ बेसिक बाते क्लियर कर देता हूं दोस्तो माइक्रोवेव बेसिकली तीन तरह के आते हैं पहला सोलो दूसरा OTG और तीसरा कन्वेक्शन टाइप यह जो मेरे पास पड़ा हुआ है यह कन्वेक्शन माइक्रोवेव है और इसको 3-in-1 माइक्रोवेव भी बोलते हैं दोस्तो जो सोलो माइक्रोवेव होता है वो सिरफ और सिरफ खाने को री हीट करने के लिए होता है उसमें आप कोई चीज बना नहीं सकते हो जादा दर शॉप्स के ऊपर आपको जो माइक्रोवेव दिखते हैं जैसे समोसे, ब्रेट पकोड़े यां, फास फूड की शॉप्स होती हैं उन पे जो microwave होते हैं वो solo microwave होते हैं क्योंकि उनके अंदर वो खाना गर्म करके आपको देते हैं दोस्तो solo microwave के अंदर एक magnetron लगा होता है जिसकी मदद से microwave generate होती है और वो खाने को गर्म करती है दूसरा टाइप है OTG OTG जो टाइप होता है उसके अंदर magnetron नहीं लगा होता है और magnetron नहीं लगा होता है तो इसलिए OTG को microwave की category में नहीं रखा जाता लेकिन वो दिखता वैसा है तो लोग उसको भी microwave या फिर oven बोलते हैं हलाकि उसके अंदर heating rods लगी होती है वो खाने को गरम करती है या फिर आपको किसी चीज को grill करना है तो फिर आप OTG में कर सकते हो तीसरा टाइप होता है convection type और यही most popular type है microwaves का और जादातर लोगों के घर में convection type microwaves ही use होते हैं तो कि इसमें आप solo microwave की तरह खाना reheat भी कर सकते हो OTG की तरह grilling भी कर सकते हो और इसके अंदर आप baking भी कर सकते हो biscuits बना सकते हो cake बना सकते हो pizza's बना सकते हो चावल बना सकते हो सबजी बना सकते हो कुछ भी इसके अंदर आप बना सकते हो तो दोस्तों यह तो हो गई types की बात अब बात करते हैं calculations की जैसे कि ये एक microwave मेरे पास पड़ा है और हो सकता है कि आपके घर में कोई microwave हो तो उसकी liters में capacity हम कैसे निकाले तो simple सा calculation है फटाफट से आप कर सकते हैं दोस्तों microwave जो है उसके अंदर की dimensions आपको लिख लेनी है और उसको आपस में गुणा कर देना है जैसे कि ये मेरे पास microwave है 25 liter का तो इसका अंदर से जो dimensions है तो इसकी width आपने measure करनी है तो मैंने इसकी width measure कर रखी है 34 cm है और इसकी depth 35 cm है और इसकी height अंदर से 21 cm है तो इनको आपने पहले mm में convert कर लेना है mm में convert करना बहुत यासान है एक cm में 10 mm होते हैं तो जितने cm हैं उसके पीछे आप एक 0 लगा दीजिए तो आपने width into height into depth को आपस में गुणा कर देना है जो भी संख्या आपके सामने आएगी उस संख्या को आपने 10 लाग से divide करना है और जैसे ही आप divide करते हो आपके सामने actual liters में capacity आजाएगी particular microwave की आप screen पे देख भी रहे है calculation और I hope आप try भी जरूर करेंगे दोस्तों ये छोटा सा वीडियो जरूर था लेकिन मुझे लगता है कि बहुत ही useful रहेगा आपके लिए तो मैं मिलूँगा आपको किसी नए वीडियो में किसी नए topic के साथ तब तक के लिए God bless you